नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हमारे देश में जो भी व्यक्ति चर्चा में रहता है, फिर चाहे वो आपका राजनेता हो या फिर और कोई व्यक्ति हो, उनके बारे में हम लोग बात करते रहते हैं। और आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि जो मध्य प्रदेश के वर्तमान गृह मंत्री साहब हैं, होम मिनिस्टर साहब हैं, जिनका नाम है डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, ये काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं। अभी आपने देखा होगा कि इनका एक इंटरव्यू काफ़ी वायरल हो रहा था और इनका मैंने वो इंटरव्यू सुना भी है, और जिसमें आपने देखा होगा ये खाना खा रहे हैं और जो भी पत्रकार है उसके जवाब दे रहे हैं। और मुझे वो इंटरव्यू देखकर बाला साहब ठाकरे की याद आ गई। इसी तरह से आप देखिए कि बेबाक बाला साहब ठाकरे बात किया करते थे, जिस तरह से आज आपने देखा है डॉक्टर नर-, नरोत्तम मिश्रा बात कर रहे हैं। और ये अपने बयानों के कारण आप देखिए काफ़ी चर्चा में भी रहते हैं। और वैसे भी आपको मालूम होना चाहिए कि ये हमेशा बेबाक बोलते हैं, जो भी मन में रहता है सबके सामने रख देते हैं। और इसीलिए आप देखते हैं कि लोग इनकी आलोचना भी करते रहते हैं, बहुत सारे लोग इन्हें पसंद भी करते रहते हैं। और यही भारत की खूबसूरती कह लीजिए आप लोग कि आपको व्यक्ति की, के सामने वाले की आलोचना यानी कि पसंद कर या नापसंद करने की अनुमति है, और आपको पसंद और उनकी तारीफ करने की भी क्या है, छूट मिली हुई है। यही तो लोकतंत्र की खूबसूरती है। आपकी स्क्रीन पर के सामने नरोत्तम मिश्रा दिखाई भी दे रहे होंगे और आप देखेंगे कि इनका राजनीतिक सफ़र काफ़ी सफल रहा है। और आप लोग देखेंगे मध्य प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। पहले आप देखते थे कि छत्तीसगढ़ भी मध्य प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, क्या है, भोपाल है। और यहाँ अगर विधानसभा में आप देखें तो यहाँ आपको 230 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं। मध्य प्रदेश से लगे हुए राज्य देखें तो राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, महाराष्ट्र हो गया और गुजरात। 5 राज्यों से सीमा लगती है आपकी मध्य प्रदेश की। कुछ और पिक्चर आपके सामने होंगी। ये नरोत्तम मिश्रा की पिक्चर है और यहाँ आप देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री, वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और गृह मंत्री होम मिनिस्टर साहब। और यहाँ आप देख रहे होंगे इनकी वजह से आप देखिए कि 2020 में आपने देखा होगा, क्या देखा होगा कि इनकी वजह से आपने देखा है कि कांग्रेस की सरकार गिर गई थी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश में दोबारा बन गई थी। इनके जो भी सहयोगी विधायक थे उन्होंने कांग्रेस से पीछे हटकर एक तरह से आप देखिए वो कांग्रेस का सहयोग छोड़ दिया था और किसका सहयोग करने लगे थे, भारतीय जनता पार्टी का। इसके बदले में आप सभी जानते हैं कि सिंधिया को भी इनाम मिला हुआ है, उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया है।
डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा का जन्म मध्य प्रदेश के ग्वालियर में 15 अप्रैल 1960 को हुआ था। नरोत्तम मिश्रा के पिता का नाम शिवदत्त मिश्रा और नरोत्तम मिश्रा मध्य प्रदेश की सियासत में बीजेपी का एक बड़ा ब्राह्मण चेहरा माना जाता है। और आप देखेंगे नरोत्तम मिश्रा की अगर पढ़ाई लिखाई की बात करें तो एमए पीएचडी की पढ़ाई इन्होंने जीवा जीवाजी विश्वविद्यालय ग्वालियर से पूरी की हुई है। और आप सभी जानते हैं कि जीवाजी यूनिवर्सिटी ग्वालियर में ही आपको देखने को मिलेगी। तो आप कह सकते हैं कि जो मध्य प्रदेश के गृह मंत्री साहब हैं ये काफ़ी पढ़े लिखे भी हैं, पीएचडी की हुई है और इसीलिए आप देखते हैं कि इनके आगे डॉक्टर लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? डॉक्टर लगा हुआ है। नरोत्तम मिश्रा की अगर पत्नी की बात करें तो गायत्री मिश्रा इनकी पत्नी का नाम और नरोत्तम मिश्रा के बेटे का नाम सुकर्ण मिश्रा और नरोत्तम मिश्रा की एक बेटी भी है। इनके परिवार की बात हो गई। अब आता है राजनीतिक कैरियर इनका। तो आप देखेंगे कि 1977-78 के दौरान जब वो कॉलेज में थे तो कॉलेज के समय से ही अपने राजनीतिक कैरियर की मिश्रा जी ने शुरुआत कर दी थी और नरोत्तम मिश्रा ने जीवाजी विश्वविद्यालय में छात्र संघ के सचिव की जिम्मेदारी निभाई और मिलनसार व्यक्तित्व होने के कारण नरोत्तम मिश्रा ने इसके बाद कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। साल 1978 से 80 में ही नरोत्तम मिश्रा मध्य प्रदेश के भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रांतीय कार्यकारिणी के सदस्य बन जाते हैं। और इसके बाद आप देखेंगे साल 1985 से सतासी में नरोत्तम मिश्रा मध्य प्रदेश भाजपा की प्रांतीय कार्यकारिणी के सदस्य बन गए। साल 1990 में नरोत्तम मिश्रा पहली बार विधायक बनते हैं और तब से अभी तक आप देख रहे हैं कि लगातार ये विधायक बनते आ रहे हैं। तो विधायक बनने के लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए? कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और विधायक का जो चुनाव होता है ना एमएलए का, ये डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। और आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आपका भी वोटर मत मतदाता सूची में वोटर में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। फिर आप देखेंगे इस दौरान वह लोक लेखा समिति के सदस्य बनते हैं। इसके बाद नरोत्तम मिश्रा साल उन्नीस में दूसरी बार विधायक बनते हैं। इसके बाद नरोत्तम मिश्रा साल 2003 हो, साल 2008 हो, 2013 हो या फिर आप देखिए साल 2018 हो में भी विधायक बनते हैं। और इस तरह नरोत्तम मिश्रा छः बार विधायक बन चुके हैं। कितनी बार? छः बार। और आगे का इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहता है, इसके लिए, इसे देखने के लिए आपके पास कई विकल्प हैं। आप लोग एक न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा। और न्यूज़पेपर पढ़ने का मतलब ये होता है कि आप लोग देश दुनिया, आपके राज्य में जो घटनाएं घट रही हैं उसके बारे में आप लोग जानकारी अपने पास रख पाते हैं। और वैसे आजकल सोशल मीडिया का ज़माना आ चुका है तो आप लोग जुड़े रहते हैं, सभी नेताओं के बारे में आप लोग जानते रहते हैं उसके ज़रिए भी।
फिर आप देखेंगे नरोत्तम मिश्रा को सबसे पहले साल 2005 में तत्कालीन बाबूलाल गौर की सरकार में राज्य मंत्री बनाया गया था और इसके बाद जब शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने नरोत्तम मिश्रा पर भरोसा जताते हुए उन्हें अपने मंत्रिमंडल में शामिल किया। शिवराज सिंह चौहान की सरकार में नरोत्तम मिश्रा ने अलग-अलग विभागों के मंत्री के रूप में काम किया। फिर आप देखेंगे साल 2018 में चुनाव में मिली हार के बाद जब भाजपा विपक्ष में बैठी और फिर सिंधिया की बगावत के बाद जब भाजपा वापस सरकार में आई तो नरोत्तम मिश्रा का नाम मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री के रूप में सामने आया था। और हालांकि भाजपा ने, ने शीर्ष नेतृत्व ने शिवराज सिंह चौहान को ही एक बार फिर मुख्यमंत्री बनाया और नरोत्तम मिश्रा को गृह मंत्री बनाया था। और आप लोग देखते होंगे कि कई बार आप लोग न्यूज़ पेपरों में, न्यूज़ चैनलों में सुनते रहते हैं कि शिवराज सिंह चौहान और इनके बीच बनती नहीं, खटपट की कभी-कभी घटनाएं आती रहती हैं। और आप देखिए कि इन्हें ही अगला एक तरह से शिवराज सिंह के बाद मुख्यमंत्री का चेहरा देखा जाता है। और एक कद्दावर नेता हैं मध्य प्रदेश के, इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए आपको। छह बार के विधायक होना कोई छोटी बात नहीं होती, आप सभी जानते हैं इस बात को। तो, तो अभी तक की जो डॉक्टर साहब की कहानी है, यही कहानी है। आने वाले समय में किस तरह से इनको कौन-कौन से पद मिलते हैं, क्या करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हम आप भविष्य वाणी तो नहीं कर सकते हैं ना, कोई ज्योतिषी तो है नहीं हम लोग। चलिए, और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। आपको अगर किसी और के बारे में दिलचस्पी है जानने की तो आप लोग उनका नाम बता सकते हैं, ठीक है। आप लोग एंजॉय करिए और अपने देश के नेताओं के बारे में जानते रहिए, जानना भी ज़रूरी होता है।